अलो विद्यार दिमित्रो आजे आपने एक पॉइंट छो जे कुब अगत्यनों जे जेना आपने इन्या कैसु कुलम नो नियम तो बे विद्यूत भारो वच्चे इतला मुल्यानू बढ़ लाग से ए समझवा माटे आपने कुलम नो नियम कुब अगत्यनों जे कुलम नामनो वईद्याने के सव प्रधम पोताना प्रवगो करी अने ए व्याख्याइट करी हो के केटलू एमना उपर बढ़ लाग से तो स्टार्ट करी आपने कुलम नो नियम तेना नियम प्रमाणे जो बे बिंदू अत विद्यूत भारो होए दारो के एक विद्यूत भार छे small q1, small q2, विद्यूत भारो ने आपणे small q अठ्वा तो capital q दवारा दरसा ही सकीया चे बिंदू अत विद्यूत भारो एले के कोण समान विद्यूत भारो होए एना माटे ज आनियम लागू पड़े छे अने जो वधार विद्धुद भारो होए तो आपने संकलननों उप्योग करी अने अनों उप्योग बविश्यमा करी सुँ पण हाल आपने जे समझवानू छे ए के बे बिंदू अत विद्धुद भारो के जे Q1 अना Q2 जे दारो के आ बन्ने वच्चे नू अंतर R जे तो कुलम जे जे नियमा पे हो या प्रमाण छे के ते बन्ने विद्धुद भारो वच्चे लागतू बढ़ ए बन्ने विद्धुद भारो ना गुणा कारना सम प्रमाण माँ छे अनो बन्ने वच्चे ना अंतर ना वर्ग ना व्यस्त प्रमाण माँ छे तो अईया कई सकाई के f is directly proportional to q1 q2 divided by r square तो आने अपड़े कुलम नो नियम कई है अवे जो सव प्रमार्दानी निसानी काडी नाखवा मा आवे तो आपड़ा आने आम लखिये जे के f equals to अईया k q1 q2 divided by r square अई सेम गुरुत वाकरशन ना नियम देवो जे के जेमा तमे जोई गया दो के बे बिंदुवत विद्दुद बारो वच्चे लागतू बाळ ये ते बने विद्दुद बारो ना मुल्यो ना गुनाकार ना संप्रमाणमा अने तेमनी वच्चे ना अंतर ना वर्ग ना व्यस्त प्रमाणमा छे प्रवगो पर थी इलाके ये जेरे आ प्रवग करयो त्यारे विद्दुद बार केटलो हो छे ये मापपानू येनी पासे कोई साधन हतु नहीं पन ते चत्ता येने लोजिक नो उप्योग करयो अने बे समान गोड़ा होने एक बिजान संपरक माला है अने बन्ने पर नो विद्दुद बार सर्खो करी अना नियम थार्वगो शे तो एक किवरीटे सर्खो था येनी चर अपने पछी करवानी जे हाल आपड़े जोई सुके ए फिक वस्तु के क्युवन क्यूटू छेद मा आर्सक्रे अपने जोई गया के विद्दुद बार नो जे एकम जे एक कुलम जे येव आपड़े गया वीडियो मा जोई गया पार जनली वैवार मा कुलम खुबाज मोट एकम पड़े इतले आपड़े मोटे भाग ये माइक्रो कुलम अथवा तो मिली कुलम नो अथवा तो केटली कवार आपड़े नेनो कुलम छे एनो पन उप्योग करदा होई येशा हवे जो अहिया येने संख्याबन प्रवगों करया अने एना उपर दी आने जोई हूँ कि गिम्मत चे एब नौ मल्टीपलाई वाग टेन डिस्टू 9 sólo के 9 मल्टीपलाई त्टी आवता तो जो हवे एनों एकम आपड़े मेलराव और अपन्रा खबर है के दरेक क्ली आत Bush ऑसै एदरेक करदाश्याऊ को ये एकम रहीत होता ना थे जो तमें या Frame जो तवा कुलम स्क् अना आनो तो एकम जे न्यूटन तो एनो मतलब यहां आपड़े आ बनने बाजुन ना एकम उने सर्खा करवा माटे के ने आपड़े फरज्याद पणे एकम आपी देईए छे तो के भई के ने जो एकम आपड़े तो आपड़े एनों सुत्रनों करदा बनाईए के के इकोल्स तो अहिए एफ इन्टू आर स्क्वेर छेद मा क्यू अन्टू क्यू टू तो माटे के नों जो एकम आपड़े लई है तो एके नों एकम अहिए थसे ए न्यूटन इन्टू मीटर स्क्वेर छेद मा कूलम स्क्वेर तो अहीं आपड़े कही सकिया के के नों जे ए गम जाए ये Newton into meter square sister माझन स्क्वेर धार तो माट्य कही सका है कि K equals 2i9 multiplied by 10 raise to 9 Newton into meter square Sophia मां कूलम स्क्वेर धार तो कूलम नो नियम जे जैना अपड़े हिंहाँ अधीश स्वरूपे पहला लेया दो त्यार बाद स्वधी स्वरूपेनी पन चर्जा करी सुन। तो ए नियम सुझे बे बिंदुवत विद्यूद भारो Q1 अना Q2 वच्चे नू अंतर जो आर होई। अपने सरवर्था खातर अने विजा प्रवगों उपर थी के अचणांक ने अपने आरिते पून लखी सकीया जै वन अपन फोर पाई एपसिलोन जीरो अपने फोर अचण जै पाई अचण जै एपसिलोन जीरो जै ये जेते माध्यम मा नी पर्मिटिविटी जै सपोज इन्या स्टार्ट करिया जै त्यारे आ बनने सुनिया उपवा नी लाक्षनिक्ता इला के हुआ मा बूघ्शनिक्ता ये इला पर्मिटिविश्टारी जै लुक के लाउज पाई जनि आज विजा वयरे माध्यम मा मंुक्यै तो त्यामी वच्चे लाग्तू बड़ बडल है जै औन् आ एपसिलोंग जीरो अच्छडांग पर मड़ा जे जे न अपड़ा इहां कहिए जे सुन्या उकास नी परमीठी वीठी बराबर इंगलिस माँ आपड़ा इने परमीठी वीठी कहिए जे गुजराती में आपड़े ना कहिए जे परावईद्यू तांक जो के आपड़े यह गुजराती में परमिटिविटी लग्सो तो चाल से अबे आ सुन्यावकास में जो आपड़े आ बे विद्धुद बरो मुख्या होए तो तेमनी वच्चे लागतू बढ़ सोधवा आपड़े एपसिलोन जीरो मुख्या पड़े अने सुन्यावकास माटे के नी किम्मत आज है तो माटे जो एपसिलोन जीरो इकोल स्टू वन अपोन 4 पाई एपसिलोन जीरो नी जग्या है सुत्रनों करता बनावता वन अपोन 4 पाई के लई है तो अहिया किम्मत 8.85 मल्टिप्लाई बाई 10 डेस टू माईनस 12 मढ़े अवे 4 अमेद पाई ने तो कोई एकम छे नहीं तो परमिटिविटी नो एकम ए जे केणों एकम होई जै एना करदा वेस्ट लजी लेवामा आवर इतले कि एहां जो केणों एकम आपने लए तो एकूलम स्क्वेर एपसिल आ जीनों नो जे एकम लजी है तो ए आना करदा विस् पेदमा, न्यूटन पर मिटर स्क्वेर, तो आना उपर दी आनु पारी मनेक նुतरं बनाई अनना याद राखोआनु, आनु पारी मनेक सुतरं बनाई अनन याद राखोआनू, पड़ बनाव दी वखतें, कुलामब A, SI, practicing मा आउथो नही, एटले यह जार एकू आहिटी ब्रमाने कुलम नो एकम A1 अन T1 अहिया लेवानो होई शे ओके तो ये दम जाते रहत न कर जो हवे आपड़े जो ये तो अहीं अपड़ी परसे आजे कुलम नो नियम जे ये कुलम ना नियम ने सदीश स्वरू पे पोन रजू करी सगाए तो सदीश स्वरू पे जो रजू करो होई तो एना माटे आपड़े सदीशो नो उगलेख करो पड़े जेने आपड़े अलग टोपिक मलाई सुँ पड़ अहिया याद राखो कि आ कुलम नो नियम जे गुरुत वाकरशन ना बढ़ना इयम जे ओच छे सादे सादे एपसिलोन जीरो छे इस सुन्य उकासनी परमिटिविटी छे अवे जो आ बे विद्यूत भारोने जो बे विद्यूत भारोने एपसिलोन परमिटिविटी धरावता माध्यम मा मुखवामा आवे तो तेमनी बच्चे लाग तुझे नव बढ़ जे एफवन इकोल्स टू ए आरिते लखाए 1 अपन 4π अवे एपसिलोन जिरो नी जग्याए एपसिलोन दी जासे है इन्या Q1 Q2 divided by R स्कुएर ख्याला हो अइन्या सु गरियो के नी जग्याए पहला 1 अपन 4π एपसिलोन जिरो हादो अवे पहला सुन्य आवकास मा बनने विद्यूत भारो हादा इतले सुनी अवकास नी परमिटिविटी मुखी पण जो आपड़े विजा कोई माध्यम माध्यम माध्य विद्धुद बारों ने इतला रंतरे मुखी है तो आपड़े ते माध्यम नी परमिटिविटी है या मुखी पड़े साथे साथे हैं यहां बीजी बात के जेने अपड़े आरिते संदी सके डाई इलेक्ट्रिक अच्णांक तो डाई इलेक्ट्रिक अच्णांक अथवा तो एने अपड़े कहिए जे सापेक्स परमीटिविटी जेने अपड़े के सिंबोल द्वारा क्यापिटल के द्वारा दर्शाई है अने अपड़े आरिते व्याखेट करी सके जे कि कोई पन माध्यमनी परमेटिविटी अने सुन्नी अउकास नी परमेटिविटी ना गुणोत तर ने ते माध्यमनी सापेक्स परमेटिविटी अथ्वा तो यहने डाई एलेक्टिक अचलांक कहे छे अखास द्यांदी समझ्जो तो हवे धारों के कोई अपड़े आवा एपसिलोन परमिटिविटी दरावता माध्यम मा जो बेव इद्यूत बारों ना मुक्या आज है तो एपसिलोन जिरो नी जग्या एपसिलोन मुक्या है पन को कवारा पन डाई इलेक्टिक अच्छणांक ड अने बे विद्यूत बारों वच्चे लाग्तू बाड़ अपड़ा आरीते आपी सक्ये के एफ नीकेस्ट और यहां 4पाई और यहां कैपिटल के आई एक्सिलोन जिरो और यहां Q1 Q2 डिवेड़ेड़ बाइ आर स्क्रेड तो आरीते पन आपड़े बे माध्यमों मां औरे कोई माध्यम मां बे विद्धूत बारो वच्चे लागतु बढ़ ए सोधी सके छे तो आसाथे कुलमना नियमनी सदी अदिस्वरुपे संपून समझूतिया पून थे अने अवे अपड़े नेक्स्ट लेक्चर मां कुलमनीयमनों सदी स्वरुपे उपयोग समझी सके अद्वा की उरी देल अखी संगे